नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल technical delight में। दोस्तों, जैसा कि हम यहाँ देख रहे हैं कि आपकी जो मार्कशीट है जो आई हुई है CITS 2020-21 की, वहाँ पे सिग्नेचर आपका वैलिडेटेड डिजिटली वेरीफाई नहीं हुआ है। तो उस सिग्नेचर को डिजिटली वेरीफाई करने के लिए, जैसे यहाँ पे ग्रीन टिक लगा हुआ है, तो आपके मार्कशीट पे जो आपकी मार्कशीट आई हुई है उस पर ग्रीन टिक नहीं लगा हुआ है, तो इसको आप कैसे लगा के डिजिटली वेरीफाई करवा सकते हैं, ये आज यहाँ पे हम सीखेंगे। ओके, यहाँ पे हम देखेंगे, हमने लैपटॉप की स्क्रीन को ओपन किया हुआ है और इस स्क्रीन पे हम देखेंगे कि ये सबसे पहले कि एक सॉफ्टवेयर आपको इंस्टॉल करना होगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मैं प्रोवाइड करवा दूंगा। उस लिंक के माध्यम से आप उस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करके आप अपने सर्टिफिकेट किस स्टेप को स्टेप को फॉलो करेंगे, यहाँ पे देखेंगे। अब देखिए, यहाँ पे आपका सॉफ्टवेयर है फॉक्सिट रीडर पोर्टेबल, इसको पहले फिनिश करेंगे, इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने के बाद आप क्या करेंगे, आपका जो सर्टिफिकेट डाउनलोड हुआ है आपके लैपटॉप में, आप उसको ओपन करेंगे। ओके, सॉफ्टवेयर है और सॉफ्टवेयर में जाएंगे आप, इससे सॉफ्टवेयर से आप अपनी ओपन फाइल में जाएंगे, आप वहां से अपने सर्टिफिकेट तक जाएंगे। आपका सर्टिफिकेट कहाँ पे है, आपके फोल्डर में, उस फोल्डर को ओपन करेंगे। आपका देखिए यहाँ पे Validate नहीं हुआ है सर्टिफिकेट। आप इस ऑप्शन पे डबल क्लिक करेंगे। डबल क्लिक करने के बाद सिग्नेचर प्रॉपर्टीज़ में जाएंगे। सिग्नेचर प्रॉपर्टीज़ में जाके जाने के बाद आप शो सर्टिफिकेट पे जाएंगे। शो सर्टिफिकेट में जाने के ऐड टू ट्रस्टेड सर्टिफिकेट, फिर ओके पे क्लिक करेंगे, फिर ओके पे क्लिक करेंगे, फिर इसको क्लोज कर देंगे। क्लोज करने के बाद आप Validate सर्टिफिकेट पे फिर से डबल क्लिक करेंगे, आपका certificate validate हो चुका होगा। ओके, तो ये आपको प्रोसेस फॉलो करना है और आपको Validate करके ही आप अपने सर्टिफिकेट को प्रिंट आउट करवाएं। इस बात का आप विशेष ध्यान रखें और ये सिग्नेचर आपका ईजिली वेरीफाइड हो जाएगा। और अगर आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं और हम आपको पूरी तरह से मदद करने की कोशिश करेंगे। आपको ये वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों में शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।